शियाजू को कटिंग में प्रॉब्लम हो रही थी देख उसके लिए दोनों तरफ से दो टुकड़ा आता है। अब टियान देखता है कि जियाज ने जब शुकैन को दिया ही है तो उसके देने से क्या फ़ायदा, वैसे भी शुकैन तो जियाज के देने से ही ज़्यादा खुश होगी, इसलिए वो अपना पीस हटा लेता है। अगले दिन शुकैन तो अपने रूममेट्स के साथ रेस्टोरेंट आती है खाना खाने। ऐसे में उसे टियान का कॉल आता है और वो भी उसे ट्रीट देना चाहता था, तो वो कहती है कि वो ऑलरेडी उसके रूममेट के साथ खाना खाने आई है। तो टियान शुकैन से एड्रेस लेके खुद ही वहाँ चला आता है। आते ही टियान शुकैन की केयर करने लगता है तो शुकैन की रूममेट्स पूछते हैं कि वो दोनों सच में डेस्कमेट ही थे ना। फिर वो पूछती है शुकैन के सारे दोस्त इतने हैंडसम क्यों हैं। तब टियान पूछता है कि और कौन सा दोस्त है शुकैन के। शुकैन तब बताती है यूनिवर्सिटी के पहले दिन ही जियाज उसके हॉस्टल रूम तक गया था उसकी मदद करने। ऑब्वियस सी बात थी टियान को ये अच्छा नहीं लगता, पर वो शुकैन की केयर करना भी नहीं छोड़ता, जिससे शुकैन के रूममेट्स को शक होता है कि टियान उसका लवर तो नहीं। शुकैन कहती है ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है, वो दोनों तो ब्रदर्स है। पर टियान को जैसे दिखाना था कि वो शुकैन के साथ बॉयफ्रेंड के जैसे ही ट्रीट करता था। बाद में टियान कहता है आज का खाना उसकी तरफ से था तो वो बिल पे कर देगा। शुकैन अपने रूममेट्स को पहले जाने के लिए बोलती है क्योंकि उनके जाने के बाद उसे टियान को पैसे वापस करने थे। टियान कहता है वो उसे पैसे क्यों दे रही है, उसी ने तो उसे इनवाइट किया था ना खाने के लिए। शुकैन कहती है अगर वो ऐसा करेगा तो सब उनके बारे में गलत समझेंगे। टियान कहता है जब जियाज उसके बेडरूम तक गया तब क्या उन दोनों के बारे में किसी ने गलत नहीं समझा जो उसे लेके लोग गलत समझेंगे। शुकैन के लिए दोनों बातें अलग थी क्योंकि कोई अगर जियाज के साथ गलत समझता तो शुकैन को अच्छा ही लगता, पर वो नहीं चाहती थी कि टियान के साथ उसे कोई गलत समझे, लेकिन टियान भी उससे पैसे नहीं लेना चाहता, इसलिए शुकैन इसके बदले उसे बाद में ट्रीट देने की बात करती है। वहाँ जाते जाते टाओ को फ़ोन की घंटी सुनाई देती है तो वो अपना फ़ोन चेक करती है क्योंकि उसके रिंगटोन की तरह ही सेम रिंगटोन बज रही थी। फिर उसकी नज़र बेंच के नीचे एक फ़ोन पे पड़ती है, जिसका फ़ोन था उसी ने कॉल किया था उसका फ़ोन वापस ले जाने के लिए। जब वो आते हैं तब टाओ देखती है वो और कोई नहीं बल्कि टीचर जू थे, जिसके लिए टाओ इस शहर में आई थी। अगले सीन में हम देखते हैं ये दोनों थोड़ा सामान खरीदने निकले थे। जियास को ये फ्लेवर लेते देख टियान कहता है उसे तो ये फ्लेवर पसंद नहीं है ना, पर जियास ने तो ये शुकैन के लिए लिया था। अगले सीन में हम देखते हैं अगले दिन शुकैन जिस सीट में बैठना चाहती थी वहाँ एक किताब छोड़ जाती है। वही वो जब क्लास आती है तो वो देखती है उसका किताब नीचे पड़ा हुआ है। उससे कहा जाता है कि उनके क्लास में कैजुअल स्टूडेंट की कोई जगह नहीं है। शुकैन बस यूं ही उस क्लास को अटेंड करना चाहती थी क्योंकि उस क्लास के जो टीचर थे वो बहुत अच्छे थे तो उनसे शुकैन बहुत कुछ सीख सकती थी, पर उसे तो मौका ही नहीं दिया जाता। रास्ते में उसकी मुलाकात जियाज से हो जाती है। उसे उदास देख के जियाज उसे टीचर जू के पास लेके आता है। उन्हें देख के शुकैन बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड होती है। टीचर देखना चाहते थे कि उसका लिरिक्स लिखने का काम कैसा चल रहा था। देखने के बाद वो शुकैन को सजेस्ट करते हैं कि एक दिन में लिरिक्स नहीं लिखा जा सकता तो उसे बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करनी होगी। बाद में जियाज उसे इस जगह पे लेके आता है। शुकैन बहुत एक्साइटेड थी क्योंकि उसने इस तरह की जगह बस टीवी शो पर ही देखा था। जियाज शुकैन से पूछता है वो क्या सुनना चाहती है। शुकैन पहले तो कहती है कुछ भी, फिर बाद में वो दो सॉन्ग्स के नाम लेती है। जियाज तब उसमें से एक गाने की म्यूजिक बजा के सुनाता है। शुकैन बताती है बचपन में उसके पेरेंट्स बहुत सारे एक्टिविटीज़ में उसे एडमिट किया था, जिसमें से पियानो क्लास भी था, पर वही थी जो किसी में स्टिक नहीं हो पाई। तब जियाज उसे उसकी जगह पे बैठने के लिए बोलता है। फिर वो शुकैन के इतने करीब जाके उसे सिखाने लगता है, अब तुम अगर किसी को पसंद करते हो और वो अगर खुद तुम्हारे साथ इस तरह का बिहेव करे तो सोचो तुम्हें कैसा लग सकता होगा। जियाज भी बिना कुछ कहे इसी तरह से धीरे धीरे शुकैन के करीब आ रहा था। अगले सीन में हम देखते हैं ये तीनों स्केटिंग क्लब आए थे और यहाँ पे टियान भी आने वाला था, पर वो कुछ खरीदने के लिए गया था। टियान का कुछ खरीदना मतलब वो शुकैन के लिए ही कुछ खरीदने जाता था। इस बार वो उसके लिए ग्लव्स खरीदने आया था। वहाँ शुकैन को स्केटिंग करना नहीं आती थी तो जियाज उसके पास आता है और उसका हाथ मांगता है उसे सिखाने के लिए। शुकैन बहुत शर्माते हुए अपना हाथ देती है। तभी वहाँ टियान आ जाता है और दूर से वो उन दोनों को देख रहा होता है। ऐसे में शुकैन अपना बैलेंस नहीं रख पाती तो जियाज उसे इस तरह से पकड़ता है। दोनों के लिए ही ये दिल धड़का देने वाली बात थी, पर टियान को ये बात बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। बाद में वो शुकैन को ग्लव्स देने आता है। ग्लव्स पाके शुकैन बहुत खुश थी, पर वो उसमें से एक टियान को पहना देती है। बाद में शुकैन अकेली स्केटिंग करना ट्राई कर रही थी तो एक लड़की के साथ अचानक से उसकी धक्का लग जाती है और वो गिर जाती है। वो लड़की उस पर चिल्लाने लगती है तो ऐसे में टियान आ जाता है और वो शुकैन को अपनी बाहों में उठा के ले जाने लगता है। बाद में टियान शुकैन की जूते खोलते खोलते बोलता है, अगर उसे स्केटिंग करना नहीं आता तो वो क्यों अपने आप को फोर्स कर रही थी वो करने में। शुकैन कहती है, उसने सिखाया नहीं ना। टियान कहता है, जियास तो सिखा रहा था। तब शुकैन कहती है, उसे उसके लिए इंतज़ार करना चाहिए था। शुकैन को मिल्क टी पीनी थी तो टियान उसे यहाँ पे लेके आता है। फिर शुकैन जियास के बारे में तारीफ़ करती ही जाती है, करती ही जाती है तो टियान इरिटेट हो जाता है उससे। अचानक से टियान के पैर के नीचे एक कागज़ से बनाया हुआ प्लेन आके गिरती है। टियान उसे वापस उड़ा देना चाहता था, पर शुकैन एक बार देखना चाहती थी। शुकैन उसे खोल के देखती है कि उसके फेवरेट सिंगर की कॉन्सर्ट की पोस्टर थी वो। वो पोस्टर इस बच्चे की थी तो वो अपना पोस्टर मांगने आया था। शुकैन से वो पोस्टर लेने के लिए वो उसके हाथों में काट देता है। अपना पोस्टर लेके वो जा ही रहा था तो टियान उसे बुलाता है और कहता है कि उस पोस्टर के बदले वो उसे मिल्क टी देगा और वो इस बात से राज़ी भी हो जाता है। टियान पूछता है, क्या वो उसके साथ कॉन्सर्ट देखने जाना चाहेगी? शुकैन को जैसे पहले विश्वास नहीं होता। टियान कहता है, क्या उसने कभी उससे झूठ कहा? शुकैन तब खुशी से एक्साइटेड फील करने लगती है। अगले दिन शुकैन जियास को देख के खुशी से दौड़ के उसके पास आने लगती है तो उसके हाथों में जितने भी किताब थे वो नीचे गिर जाती है। फिर जियास और शुकैन दोनों मिलके उस किताब को उठाने लगते हैं और ऐसा करते करते जियास का हाथ शुकैन के हाथों से टच होती है तो दोनों ही शर्मा जाते हैं। शुकैन को एग्ज़ाम के लिए वो सारी किताब पढ़नी थी तो जियास कहता है कि उसका भी पढ़ना बाकी है तो क्या वो दोनों एक साथ पढ़ सकते हैं? शुकैन के लिए ये भी कोई पूछने की बात थी। शुकैन को थोड़ा ज़ुकाम हो गई थी तो जियाज उसे अपना शर्ट पहना देता है। फिर अगले दिन ही शुकैन जियास का शर्ट धो के प्रेस करके एकदम पैक करके उसे वापस कर देती है। ऐसे में एक लड़की जियास से पूछने आती है, उसने जो कल उसे एक लेटर दिया था, क्या उसने पढ़ा था? जियास सॉरी कहता है तो वो लड़की शर्मिंदा होकर वहाँ से चली जाती है। ये सीन देख के शुकैन को तो कुछ बोलने की हिम्मत ही नहीं होती। वो अपना क्लास का बहाना दे के वहाँ से चली जाती है और जाते जाते ये सोचने लगती है कि जियाज उसे कैसे पसंद कर सकता है। कम से कम वो दोनों अच्छे दोस्त तो है। अगले सीन में हम देखते हैं टियान को पता चलता है कि शुकैन को बुखार हुआ था और उसने मेडिसिन भी नहीं ली थी तो वो खुद चला आता है उसे मेडिसिन देने। एक तो टियान लड़का था और ऊपर से वो इस यूनिवर्सिटी का भी नहीं था, पर उससे आईडी प्रूफ मांगा जाता है। तभी शुकैन की रूममेट वहाँ आती है और वो टियान को देख के पहचान पाती है। शुकैन को लगता है कि उसके रूममेट ने ही उसके लिए दवाई लेके आई थी, पर वो कहती है टियान ने उसके हाथों भेजा। शुकैन तब टियान से थैंक यू कहती है। शुकैन को कॉन्सर्ट देखने जाना था, इसीलिए लंबी लाइन लगा के टियान उसके लिए टिकट खरीदने आता है। बाहर बारिश होने की वजह से शुकैन की रूममेट टाओ को अपने घर लेके आती है। दरअसल शुकैन की रूममेट टीचर जू मतलब म्यूज़िक टीचर की बहन थी। वो बताती है टीचर जू मतलब उसका भैया बिज़नेस ट्रिप के लिए गए हुए थे तो वो टाओ को यहीं पे रुकने के लिए बोलती है। बाद में टाओ एक फ़ोटो में टीचर जू को एक लड़की के साथ देखती है। टीचर जू की बहन बताती है कि वो उसकी गर्लफ्रेंड थी। वो लड़की विदेश पढ़ने गई थी तो लॉन्ग डिस्टेंस की वजह से उन दोनों के बीच अब ऑटोमेटिकली ब्रेकअप हो गया था और वो लड़की भी टीचर जू की स्टूडेंट थी। पर अचानक से टीचर जू वापस लौट आते हैं और वो आके टाओ को अपने घर देखते हैं। टाओ के बाल भीगे थे तो टीचर जू उसे हेयर ड्रायर देते हैं। हेयर ड्रायर लेते वक्त टाओ का हाथ टीचर जू के हाथों से थोड़ा सा टच होता है और वही टाओ को एक्साइटिंग फील करवा रही थी। वहाँ ये दोनों देर रात तक लाइब्रेरी में बैठ के स्टडी कर रहे थे। बाद में जियाज शुकैन को हॉस्टल तक छोड़ने जा रहा था। शुकैन को एक शॉर्टकट पता थी तो वो उसी रास्ते से जियास को लेके जाती है। ऐसे में गार्ड उन्हें देख लेते हैं और वो उन दोनों को गलत समझते हैं, तो इस वजह से दोनों को बहुत डांट पड़ती है। अगले दिन टियान शुकैन को एक लिफाफा देता है, पर शुकैन बाद में वो देखने वाली थी तो वो अपने बैग में भर लेती है। अगले सीन में हम इन सबको साथ में देखते हैं। इतने सारे लोग एक साथ थे तो शुमेई किंग गेम खेलने की बात करती है। पहले किंग शुमेई बनती है। वो जिस नंबर के पर्सन से सवाल करने वाली थी वो जियास था। वो उससे पूछती है, कल रात शॉर्टकट वाली रास्ते से दो लोग जा रहे थे और वो दोनों पकड़े गए थे, क्या उसे पता है वो लोग कौन थे? शुमई को देख के लग रहा था कि वो जानबूझ के ये सवाल कर रही थी। शुकैन बहुत एम्बेरस्ड फील कर रही थी तो वो नहीं चाहती थी कि शुमई इस टॉपिक के बारे में बात करे, पर जियास को इस सवाल से कोई प्रॉब्लम नहीं था। वो तो एडमिट करता है कि कल रात वही पकड़ा गया था और ये भी अलग से बताने की ज़रूरत नहीं थी कि उसके साथ शुकैन ही थी। टियान को ये जान के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। खेलते खेलते दूसरी बार शुमई किंग बनती है और इस बार भी उसे जिस नंबर के पर्सन से सवाल करनी थी वो जियास था। शुमई पूछती है, क्या उनमें से कोई एक लड़की है जिसे वो पसंद करता है? तो जियास भी हाँ कहता है।